Hello friends, मैं आप सब लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पे हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, जिस बात का इंतज़ार हज़ारों छात्र कर रहे थे, 69 bpsc की परीक्षा का डेट कब आएगा कब आएगा, उससे संबंधित बातें वो जानना चाह रहे थे, तो आपके लिए इंतज़ार की घड़ी समाप्त हो चुकी है। साथ ही साथ आपके सामने ई ऑप्शन का भी जो है वो फैसला आ चुका है, परीक्षा की तारीखों का भी ऐलान किया जा चुका है, चेयरमैन सर ने सब कुछ बता दिया है और यहाँ पर कई प्रकार के बड़े बदलाव आपको 69 bpsc की परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं। ये क्या-क्या बदलाव हो सकते हैं इसको मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि 69th bpsc में आपको क्या-क्या बदलाव देखने को मिल सकता है, इसकी विशेष रूप से मैं आपको जानकारी प्रदान करने वाला हूँ। और ये सभी बातें जो है चेयरमैन सर ने जो है एक, एक मीडिया ग्रुप को इंटरव्यू देते हुए ये सारी बातें रखी हैं, उसका मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट भी दिखाने वाला हूँ और सारी बातें समझाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप लोग अगर 69 bpsc के अभ्यर्थी हैं तो अपने कमर को कस लें और तैयारी में लग जाएं, ताकि आपके पास जो है वो समय रहते आप सभी, सभी विषयों की सब, पूरे एग्जाम की अच्छी तरीके से तैयारी कर सकें और अपना सिलेक्शन जो है वो 69 bpsc की परीक्षा में करवा सकें। यहाँ पर 69 bpsc में अच्छी खासी वैकेंसी रहने की संभावना है और यहाँ पर कई प्रकार के 3 से 4 मेजर चेंजेस जो हैं वो 69 bpsc की परीक्षा में किए गए हैं। जिस प्रकार से सिक्सटी एट, एट की सिक्सटी एट bpsc की परीक्षा में, में भी कई सारे चेंजेस किए गए हैं, चाहे वो प्री लेवल के एग्जाम में हो या मेंस लेवल के एग्जाम में हो, ठीक वैसे ही चेंजेस आपके जो है 69 bpsc की परीक्षा में भी किए गए हैं। ये क्या-क्या चेंजेस है इसका जो है वो एक एग्जाम डेट क्या है वो सभी मैं आपको बताने वाला हूँ, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। सबसे पहले मैं आपको बताते चलूँ कि ये जो मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ द टाइम्स ऑफ इंडिया के जो न्यूज़ आर्टिकल से मैं आप लोगों को ये सारी बातें बताने वाला हूँ। देखिए, Patna the Bihar Public Service Commission BPSC will now conduct combined preliminary test for the various services of similar nature from the 69 combined examination onwards. इसका मतलब ये हुआ कि जिस प्रकार से bpsc जो है वो सेवरल पोस्ट के लिए अलग-अलग जो है वो अलग-अलग जो है वो प्री, प्री की परीक्षाएं लेती थी, तो यहाँ पर एक ऐसा जो है वो आप कह सकते हैं कि फैसला किया गया है कि 69 bpsc की परीक्षा से जो सेम नेचर के जो एग्जामिनेशन है, जैसे यहाँ पर आपके सामने कुछ एग्जामिनेशन के बारे में नाम भी दिया गया है, BPSC, BPSC chairman Atul Prasad told news room on Sunday, यानी संडे को उन्होंने बताया देखिए वो कौन कौन से एग्जाम है जिनका पीटी जो है वो एक साथ आप कंडक्ट करवाया जाएगा। तो आप लोग बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का तो लिया ही जाता था, साथ ही साथ सीडीपीओ और एपीपीएस इन इन सब का जो है वो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन का जो प्रीलिम्स परीक्षा है उसको अब एक साथ ही कंडक्ट करवाया जाएगा। तो सबसे पहला मेजर चेंज आप लोग ये देख रहे हैं कि आपका प्रीलिम्स की परीक्षा, चाहे वो आप किसी भी प्रकार के एग्जाम की अगर आप तैयारी करते हैं तो आपका प्रीलिम्स की परीक्षा जो है वो एक ही जगह पर होगी, सभी बच्चों की परीक्षा एक जगह ही ली जाएगी, सबसे पहली बात। दूसरी बात यहाँ पर यह निकल कर के आती है कि क्या इन लोगों की परीक्षा जब एक साथ ली जाएगी तो क्या इनका मेरिट लिस्ट भी एक साथ जारी किया जाएगा? तो नहीं, यहाँ पर इस चीज़ को भी आपको बताया गया है कि यहाँ पर जो है आपका मेरिट लिस्ट जो है वो आपका सभी परीक्षाओं के लिए अलग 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 जारी किया गया किया जाएगा, साथ ही साथ सभी परीक्षाओं के लिए कटअप भी जो है वो अलग अलग जारी किया जाएगा। तो ये दो ये पहली बात आप लोग समझ चुके होंगे। दूसरी बात ये आती है कि बहुत सारे बच्चे ये मतलब असमंजस में है कि सर इसका एग्जामिनेशन 69 का एग्जामिनेशन कब तक हो सकता है ताकि उस हिसाब से हम पढ़ाई कर सकें। तो देखिए यहाँ पर आप, आप बताया गया the sixty nine combined prelims test will be held on September thirteen this year, यानी आपकी जो सिक्सटी नाइन bpsc की प्रीलिम्स परीक्षा है वो तीस सितंबर के दिन जो है वो ऑर्गेनाइज की जाएगी, ली जाएगी। He said however the merit list will be prepared separately for each services and their result also be publish separately. यहाँ पर जो पहले जो मैंने आपको बात बताई थी वो यहाँ पर ये बताया गया है कि सभी प्रकार के एग्जाम के लिए मेरिट लिस्ट अलग अलग जारी किया जाएगा, साथ ही साथ जो है वो इनका कट ऑफ लिस्ट और उनका रिजल्ट भी जो है वो अलग अलग जारी किया जाएगा। और एग्जाम डेट की बात करते हैं तो आपका एग्जाम डेट जो है वो सितंबर तीस को जो है वो आप कह सकते हैं कि आप सितंबर तीस को जो है वो निर्धारित किया गया है। अब बात ये आती है कि इसका जो है फॉर्म कब से फिल हो सकता है, तो फॉर्म फिल होने से संबंधित अभी इस पर कोई जानकारी नहीं है, लेकिन bpsc का एक एवरेज ये इतिहास रहा है कि एग्जामिनेशन से तीन से चार महीने पहले जो है वो फॉर्म फिल करवाती है bpsc. तो आप उसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सितंबर में अगर आपका एग्जाम होता है तो जून जुलाई तक आपका जो वो जून जुलाई तक आपका फॉर्म जो है वो फिल करवाया जा सकता है। इस पर ऑफिशियल जानकारी अभी नहीं है फॉर्म फिल करवाने पर, लेकिन यहाँ पर आपके एग्जामिनेशन को लेकर के तीस सितंबर तीस सितंबर को आपका एग्जाम लिया जाएगा, इस चीज़ को कंफर्म किया गया है। अब बात आती है, बहुत सारे बच्चे ये हैं कि सर ई ऑप्शन के विषय में क्या यहाँ पर जानकारी है, तो ई ऑप्शन की बात करते हैं। जिस प्रकार से आप लोगों ने देखा कि सिक्सटी एट bpsc में आपके नेगेटिव मार्किंग को जो है वो इंक्लूड किया गया है, तो बहुत सारे बच्चे ये डिमांड कर रहे थे कि यहाँ पर पहले तो नेगेटिव मार्किंग नहीं हुआ करता था, तो आपके सामने ई ऑप्शन जो है वो काफ़ी मतलब लेंदी हो जाता था बच्चों को समझने में और बहुत सारे गलतियाँ भी उसी वजह से लोग कर देते थे। तो एक तरीके से ई ऑप्शन जो है आपके नेगेटिव मार्किंग का ही काम करता था। तो यहाँ पर कहा गया है कि जो है ई ऑप्शन को भी हटाने पर विचार चल रहा है। ये आप कह सकते हैं कि इन, इस पर जो है ओपिनियन लिया जाएगा सारे लोगों से और ई ऑप्शन को हटाने पर जो है विचार विमर्श कर करके इस पर भी जो है वो कुछ ना कुछ फैसला किया जाएगा आपके सिक्सटी नाइन bpsc पर। तो ओवरऑल आप लोगों को बताते चले कि आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है कि आपके सामने जो है वो इतने समय पहले आपके एग्जाम का जो एक्सपेक्टेड डेट है वो आपको बता दिया गया है। साथ ही साथ ई ऑप्शन पर भी आपको जो जानकारी चाहिए थी वो यहाँ पर बता दी गई है और ये अधिकतर संभावना ये है कि आपके ई ऑप्शन को रिमूव भी ही किया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे जो bpsc के जो संघ हैं उन लोगों ने जो है वो इस पर अपने विचार रखे थे चेयरमैन सर के पास कि ई ऑप्शन को हटाया जाए, तो हो सकता है कि आपके ई ऑप्शन को जो है वो हटा दिया जाए। तो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, सुबह सुबह मैं आप लोगों को बीच लेकर के आ चुका हूँ। तो आप लोग समझ रहे हैं कि किस प्रकार से जो है वो bpsc अपने कामों में धीरे धीरे जो है वो अग्रसर हो रही है और बढ़ती जा रही है। तो देख रहे हैं कि कब तक ये एग्ज़ाम्स एग्ज़ाम्स होते हैं और किस प्रकार से जो है ये एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाते हैं, ये देखने वाली बात होगी। साथ ही साथ मैं अपने इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करूंगा। आप लोगों के बीच एक जानकारी और देना चाहता हूं कि हमारे चैनल पर जो है आपके सामने मेंबरशिप और ज्वाइन का सेक्शन जो है वो ऑलरेडी ओपन हो चुका है, तो आप लोग जो है वहाँ से ज्वाइन होकर के या हमारे चैनल के मेंबर बन करके या हमें जो है वो सुपर थैंक्स दे करके हमारी सहायता कर सकते हैं और इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप समय समय पर पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम अपने इस वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक वो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद। God bless you all.